Hello Bhaiyya जी की उत्तर प्रदेश जीके की स्पेशल सीरीज़ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उत्तर प्रदेश के प्रमुख rashtriya udyan, वन्यजीव विहार व प्राणी उद्यान के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम आगे बढ़ते हैं। आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए पेन ले लेते हैं, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम बात, बात करेंगे उत्तर प्रदेश के किशनपुर वन्यजीव विहार के बारे में यहाँ पर चर्चा करेंगे, जिसकी स्थापना वर्ष 1972 में हुई थी और जो कि 204 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और हम बात करेंगे तो ये लखीमपुर खीरी में स्थित है, ये आपको याद रखना है, किशनपुर वन्य विहार। इसके अंदर पाए जाने वाले जो, अ, वन्यजीव हैं, पक्षी हम कहेंगे, पक्षी भी वन्यजीव रहेंगे, प्रमुख रहेंगे, जिसमें कि चीतल, तेंदुआ, बाघ, बारहसिंगा, पाढ़ा, जंगली सुअर, गीदड़, सेही, ऊद बिलाऊ, लंगूर तथा बंदर एवं विभिन्न स्थानीय एवं प्रवासी पक्षी आदि यहाँ पर पाए जाते हैं, ये याद रखना है। आगे बात करते हैं हम दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, 5 स्टार लगा लें इसके ऊपर, ये एग्जाम के अंदर कई बार पूछा गया है। उत्तर प्रदेश का सबसे प्रसिद्ध ये राष्ट्रीय उद्यान है, जिसका हम स्थापना कहेंगे उन वर्ष 1977 में हुई थी, जो कि 490 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। ये कहाँ पर है? ये भी लखीमपुर खीरी में स्थित है। हम उत्तर प्रदेश के वन्यजीव विहार के बारे में चर्चा कर रहे हैं, तो सभी जितने भी, अ, राष्ट्रीय उद्यान होंगे वो उत्तर प्रदेश के होंगे। जो सबसे प्रसिद्ध हम बात कहेंगे उत्तर प्रदेश का राष्ट्रीय उद्यान है वो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान है, जिसमें, अ, पाए जाने वाले वन्यजीव और पक्षी हैं सांभर, चीतल, बाघ, तेंदुआ, घड़ियाल, मगर, कछुआ, अजगर, पाड़ा, काकड़, बारहसिंगा, गैंडा, भालू एवं लगभग 400 पक्षियों की प्रजातियां यहाँ पर पाई जाती हैं, ये आपको याद रखना है। आगे हम बात करते हैं नंबर 3 पर आएगा यहाँ पर चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार, जो कि चंदौली में स्थित है, याद रखना है चंदौली में, और जिसकी स्थापना हुई थी वर्ष 1997 में इसकी स्थापना हुई थी। 178 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ यह है वन्यजीव विहार है। कहाँ पर है ये? चंदौली के अंदर है, जिसके अंदर पाए जाने वाले, पाए जाने वाले जो वन्यजीव हैं और पक्षी हैं, लकड़बग्गा, तेंदुआ, काला हिरन, चिंकारा, चीतल, सांभर, गीदड़, भेड़िया, सेही, भालू, जो कि सेही भालू, भालू बोलते हैं इसको हम, एवं लगभग 150 पक्षी प्रजातियां चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार में पाई जाती हैं, याद रखना है। 2 से 3 क्वेश्चन वन्यजीव विहार से प्रत्येक परीक्षाओं के अंदर पूछे जाते हैं। आगे बढ़ते हैं हम सोहागीब, सोहागीब रबा, सोहागीब रबा वन्यजीव विहार, ये थोड़ा सा अटपटा नाम है, ये आपको याद रखना है, जो कि Uttar Pradesh के महाराजगंज में स्थित है। महाराजगंज कहाँ पर है? ये नेपाल बॉर्डर पर पड़ता है, ये आपको पता होना चाहिए। जिसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ सतासी में हुई थी। 1987 में सोहरा, सोहागीब रबा वन्यजीव विहार की स्थापना की गई थी, जो कि 442 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। यहाँ पर हम बात करेंगे वन्यजीव और पक्षियाँ जो प्रमुख रूप से पाई जाती हैं। नीलगाय यहाँ पर पाई जाएगी, तेंदुआ, बाघ, चीतल, काकड़, पाढ़ा, देशी भालू, वन बिलाव, जंगली सुअर, मगर, अजगर, कोबरा एवं विभिन्न प्रजाति के पक्षी यहाँ पर पाए जाते हैं। अभी बात करेंगे हम अगर हस्तिनापुर वन्य विहार या वन्यजीव विहार कहेंगे, हस्तिनापुर वन्यजीव विहार जो कि मेरठ, गाजियाबाद, बिजनौर एवं ज्योतिबा फूले नगर को कवर करता है ये वन्यजीव विहार, जिसकी स्थापना हुई थी वर्ष 1986 में। 1986 में हस्तिनापुर वन्य विहार की स्थापना हुई थी, जो कि 2073 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। बहुत ज़्यादा इसको हम कहेंगे स्थान घेरा हुआ है हस्तिनापुर वन्यजीव विहार ने। बहुत बड़ा Uttar Pradesh का ये क्या कहेंगे हम वन्यजीव विहार है, जिसके अंदर हम, हम बात करेंगे पाए जाने वाले जो प्रमुख वन्यजीव विहार हैं और जो वन्यजीव हैं और जो पक्षी हैं, जिसमें कि रहेंगे तेंदुआ, लकड़बग्घा, बारहसिंगा, सांभर, चीतल, नीलगाय, भेड़िया, जंगली सुअर, वन बिलाव और अन्य प्रजाति के यहाँ पर विभिन्न पक्षियाँ यहाँ पर पाए जाते हैं। आगे बात करेंगे हम कैमूर वन्यजीव विहार। कैमूर वन्यजीव विहार की बात करेंगे, जो कि मिर्जापुर एवं सोनभद्र सोनभद्र की विंध्य पर्वत श्रृंखलाओं में ये वन्यजीव विहार फैला हुआ है, जिसकी स्थापना की बात करेंगे हम उन्नीस सौ बयासी में, 1982 में कैमूर वन्यजीव विहार की, जो कि मिर्जापुर में और एवं सोनभद्र में कव, को कवर करता है, 501 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। उन्नीस सौ बयासी वर्ष उन्नीस सौ बयासी में इसकी स्थापना हुई थी कैमूर वन्यजीव विहार की, जिसके अंदर हम पाए जाने वाले प्रमुख वन्यजीव और पक्षियां की बात करेंगे तो कृष्ण मृग यहाँ पर पाया जाता है, सांभर, चीतल, चिंकारा, वन बिलाव, कराकल, चौसिंगा, भालू, नीलगाय, तेंदुआ, बिल्लू एवं विभिन्न स्थानीय एवं प्रवासी पक्षियां यहाँ पर आदि पाए जाते हैं। आगे बात करेंगे हम सांडी वन्यजीव विहार। देखिए नाम भी कितना अच्छा है, सांडी वन्यजीव विहार, जिसकी स्थापना हम बात करेंगे वर्ष 1990 में हुई थी। 1990 में इसकी स्थापना हुई थी, जो कि सिर्फ छोटे से वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। कितने? 3 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। हाँ, हम ये बताना भूल गए कि कहाँ पर स्थित है ये, हरदोई में स्थित है। Uttar Pradesh के हरदोई में सांडी वन्यजीव विहार स्थित है, जिसमें विभिन्न प्रजाति की हम बात करेंगे पाए जाने वाले वन्यजीव हैं। नीलगाय पाई जाती है यहाँ पर, गीदड़, नेवला, विभिन्न प्रवासी एवं स्थानीय पक्षी यहाँ पर पाए जाते हैं।
अब बात करते हैं हम लाख बहोसी वन्यजीव विहार। लाख बहोसी वन्यजीव विहार ये कहाँ पर है? ये कन्नौज में स्थित है, याद रखना है, जो कि वर्ष 1988 में इसकी स्थापना की गई थी और 80 वर्ग, 80 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ यह वन्यजीव विहार है, जिसमें हम पाए जाने वाले प्रमुख वन्यजीव और पक्षी हैं बंदर, गीदड़, नेवला, नीलगाय, फिशिंग कैट और विभिन्न प्रवासी एवं स्थानीय पक्षी यहाँ पर पाए जाते हैं। ये आपको याद रखना है। और जिसमें कि हम बात करेंगे आगे ये समसपुर वन्यजीव विहार। समसपुर वन्यजीव वन्यजीव विहार ये कहाँ पर है? यह रायबरेली के अंदर स्थित है, जिसकी स्थापना की बात करेंगे हम वर्ष उन्नीस सौ सतासी में इसकी स्थापना हुई थी और आठ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ यह वन्यजीव विहार है। याद रखना है कितने वर्ग किलोमीटर में? आठ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, जिसके अंदर पाए जाने वाले वन्यजीव और पक्षी कौन-कौन से रहेंगे? यहाँ पर गीदड़ रहेगा, नेवला, खरगोश और विभिन्न प्रवासी एवं स्थानीय पक्षी यहाँ पर पाए जाते हैं। आगे बात करते हैं हम नवाबगंज वन्यजीव विहार के बारे में चर्चा करते हैं, जो कि उन्नाव के अंदर स्थित है। कहाँ पर है ये? उन्नाव के अंदर है, जो कि 2.25 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, जिसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। 1984 में नवाबगंज वन्यजीव विहार की स्थापना हुई थी। यहाँ पर पाए जाने वाले प्रमुख वन्यजीव की हम बात करेंगे गीदड़, बंदर, नेवला, खरगोश, विभिन्न प्रवासी एवं स्थानीय पक्षियां यहाँ पर पाए जाते हैं। ग्यारह नंबर पर बात करेंगे हम कार्तिनिया घाट, कार्तिनिया घाट वन्यजीव विहार, जो कि बहराइच में स्थित है, Uttar Pradesh के बहराइच में ये स्थित है, ये आपको याद रखना है, जिसकी स्थापना वर्ष 1976 में हुई थी और 400 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ यह वन्यजीव विहार है, जिसके अंदर तेंदुआ, बाघ, बारहसिंगा, चीतल, पाड़ा, काला मृग, नीलगाय, गैंडा, घड़ियाल, मगर, जंगली सुअर, गीदड़, सेही, उदबुलाऊ, बंदर एवं विभिन्न स्थानीय एवं प्रवासी पक्षियां आदि यहाँ पर पाए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं हम बारह, रानीपुर वन्यजीव विहार बांदा व चित्रकूट के अंदर जो कि स्थित है, ये आपको याद रखना है। कहाँ पर है ये? बांदा एवं चित्रकूट में रानी वन्यजीव विहार है, जिसकी स्थापना की बात करेंगे हम 1977 में, 1977 में रानीपुर वन्यजीव विहार की स्थापना हुई थी, जो कि बांदू, बांदा व चित्रकूट में स्थित है, जिसकी हम बात करेंगे क्षेत्रफल कितना रहेगा, 230 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ यह वन्यजीव विहार है, जिसके अंदर तेंदुआ, बाघ, सांभर, चीतल, नीलगाय, जंगली सुअर, काला मृग, गीदड़, सेही, उदबुलाऊ तथा बंदर एवं विभिन्न स्थानीय एवं प्रवासी पक्षियां यहाँ पर पाए जाते हैं। आगे बात करेंगे महावीर स्वामी वन्यजीव विहार। महावीर स्वामी वन्यजीव विहार ये कहाँ पर है?
ललितपुर के अंदर स्थित है। याद रखना है कहाँ पर है ये? महावीर स्वामी वन्यजीव विहार ललितपुर में स्थित है, जिसकी स्थापना वर्ष 1977 में हुई थी, जो कि 5.4 वर्ग किलोमीटर के अंदर फैला हुआ ये वन्यजीव विहार है। अभी बात करेंगे हम इसके, इसमें पाए जाने वाले जो प्रमुख वन्यजीव हैं या पक्षी रहेंगे, कौन-कौन से रहेंगे? घड़ियाल, म-, मगर, गैंजेटिक डॉल्फिन यहाँ पर पाई जाती है, विभिन्न कछुए पाए जाते हैं, उदबुलाव पाया जाता है यहाँ पर, और लकड़भग्गा, गीदड़, गोह, चिंकारा, जंगली सुअर, सांभर, काला हिरण एवं विभिन्न स्थानीय एवं प्रवासी पक्षियाँ यहाँ पर विभिन्न रूप से पाए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं हम 14 नंबर पर, राष्ट्रीय चंबल वन्य विहार। राष्ट्रीय चंबल वन्य विहार की बात करेंगे हम यहाँ पर वर्ष उन्नीस सौ नवासी, 1979 में इसकी स्थापना हुई थी और 635 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ ये वन्यजीव या विहार है, जो कि कहाँ पर है? राष्ट्रीय चंबल वन्यजीव विहार कहाँ पर है? ये आगरा एवं इटावा में स्थित है, ये आपको पता होना चाहिए, जहाँ पर घड़ियाल, मगर, गैंजेटिक डॉल्फिन, विभिन्न कछुए, उदबिलाव, लकड़भग्गा, गीदड़, गोह, चिंकारा, जंगली सुअर, सांभर, काला हिरण और विभिन्न प्रकार के यहाँ पर स्थानीय जो एवं प्रवासी पक्षियाँ पाए जाते हैं। आगे बात करते हैं हम सुहेलवा वन्यजीव विहार। सुहेलवा वन्यजीव विहार कहाँ पर है? ये बलरामपुर, बलरामपुर श्रावस्ती व गोंडा में यह स्थित है, जिसकी स्थापना कहाँ कब हुई थी? ये वर्ष 1988 में इसकी स्थापना हुई थी। और हम बात करेंगे क्षेत्रफल, कितने क्षेत्रफल में फैला हुआ है? चार सौ बावन वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ यह वन्यजीव विहार है, ये आपको पता होना चाहिए, जिसमें तेंदुआ, बाघ, देशी भालू, चीतल, वन जो का वन बिलाव होता है, जंगली सुअर एवं विभिन्न पक्षियां यहाँ पर पाए जाते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने 15 rashtriya udyan एवं वन्यजीव पक्षी विहार और प्राणी उद्यान के बारे में हमने चर्चा की है। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट 15 rashtriya udyan के बारे में हम चर्चा करेंगे, जो कि Uttar Pradesh के, सिर्फ हम यहाँ पर Uttar Pradesh के, आ, के वन्य विहार के बारे में चर्चा कर रहे हैं, जो कि Uttar Pradesh के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये महत्वपूर्ण रहेगा। बाकी के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये महत्वपूर्ण है, बाकी एग्जाम में भी पूछे गए हैं यहाँ से बहुत से। आ, हम बात करेंगे rashtriya udyan, जिसमें कि हम बात करेंगे दुधवा राष्ट्रीय उद्यान के बारे में। हमने बताया है कि दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कई एग्जाम के अंदर पूछा गया है। और यहाँ पर बात करेंगे चंद्र प्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य या इसको कहेंगे विहार, ये भी कई बार एग्जाम के अंदर रिपीट हुआ है क्वेश्चन। और हस्तिनापुर वन्यजीव विहार, ये भी एग्जाम के अंदर कई बार पूछा गया है। तो जितने भी मैं यहाँ पर कवर करा रहा हूँ, कुछ भी पूछ सकते हैं, एग्जामिनर का कुछ नहीं पता। तो ये जितने भी मैंने यहाँ पर वन्यजीव विहार कवर कराए हैं, ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट मैंने वन्यजीव विहार यहाँ पर कवर कराए हैं।
जितने भी हमारी वीडियोस कवर कराई जा रही है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो कवर कराई जा रही है। आपको पता है हमारी वीडियो के अभी अब टाइमिंग चेंज हो गई है। हमारी वीडियो शाम के सवा पाँच यानी कि पाँच पंद्रह पर हमारी वीडियो आती है, जिसमें हम उत्तर प्रदेश जी के कवर कर रहे हैं। और यूपी उत्तर प्रदेश जितने भी गवर्नमेंट के एग्ज़ाम होते हैं, एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन हम शॉर्ट्स के तौर पर लाते हैं, जो कि एक मिनट में हम पूरा नोटिफिकेशन कवर करते हैं। आप हमारे नोटिफिकेशन पाने के लिए और जितनी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आपके पास नोटिफिकेशन सीधा पहुंच जाएगा। डेली हम हम एक गवर्नमेंट जॉब का नोटिफिकेशन लाते हैं। अपनी एलिजिबिलिटी के तहत जो आपके क्वालिफिकेशन है उससे देख करके आप अपनी क्वालिफिकेशन देख करके एग्ज़ाम अपने एग्ज़ाम के फॉर्म फिल करते रहें और तैयारी भी पुरजोर अपनी करते रहें। हमारी वीडियो को अपने सभी फ्रेंड्स के पास शेयर कर शेयर ज़रूर करें और हमारी वीडियो आपको कैसी लगी, इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक रहेगा उत्तर प्रदेश जी के के अंदर हमें कौन सा कवर करना है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आपको ये बताना है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के पास शेयर ज़रूर करें हमारी, और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thanks for watching, keep learning.